स्वागत है आपका all India Anganwadi news channel में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप सच्ची खबरें पाना चाहते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका sudhanshupatel की सच्ची खबरों में। दोस्तों all India anganwadi news channel और sudhanshu patel चैनल को आप जाकर के सब्सक्राइब करके अपनी बेल दबा सकते हैं और चैनल से जुड़ सकते हैं ताकि आप लोगों के पास तक हर एक आंगनबाड़ी बहनों से संबंधित जानकारी पहुंचती रहे। वहीं पर कहना चाहूंगा, अधिक जानकारी के लिए हमें हमारा नंबर लेकर के आप लोग सहयोग कर सकते हैं, अपने वहां की जो है खबरों को भेज सकते हैं आवाज लगाने के लिए। यहां पर बताना चाहूंगा, पोषाहार की कालाबाजारी में दरअसल 28 आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों पर जो गाज गिरी है उसके संबंध में जो कार्रवाई की गई है उसमें मैं आपको बताना चाहता हूं। बताया जा रहा है 2 बाल विकास परियोजना अधिकारी और 8 मुख्य सेविका हो चुकी हैं सस्पेंड। तो ये यहां पर जो है जांच कमेटी की रिपोर्ट के आधार पर की गई है कार्रवाई। तो आइए इसके बारे में पूरी जानकारी लेते हैं और इसके बाद में जो अन्य खबरें निकल के आती हैं उन अन्य खबरों को भी हम यहां पर गहराई से देखने का प्रयास करेंगे। सोनभद्र से दरअसल ये खबर थी, म्योरपुर और दुद्धी जो बाल विकास परियोजना थी उसके कार्यालय से जुड़ी 28 आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की शनिवार को सेवा समाप्त कर दी गई है। पोषाहार की कालाबाजारी मामले की हुई जांच के आधार पर इनके खिलाफ यह कार्रवाई की गई कि इस मामले में पूर्व में ही निदेशक बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार ने जो है 2 बाल विकास परियोजना अधिकारी, 8 मुख्य सेविकाएं एवं 4 लिपिक को निलंबित कर दिया है। जिला कार्यक्रम अधिकारी अजीत सिंह ने बताया है कि जिले में 18 व 19 सितंबर को कालाबाजारी के लिए पकड़े गए अनियमित पोषाहार के संबंध में जांच कमेटी गठित कर जांच कराई गई है। और बताया जा रहा है जांच में दुद्धी परियोजना के कुल 14 एवं म्योरपुर के 14 आंगनबाड़ी केंद्रों पर पोषाहार सत्यापन में निर्धारित मात्रा से कम पाया गया और डीएम के अनुमोदन के बाद दुद्धी बाल विकास परियोजना कार्यालय से जुड़ी यहां पर हरनाक्षर, हरनाक्षार वगैरह लिखा हुआ है, देख सकते हैं कि जो है शशिकला देवी हैं और सलैया ढी की प्रथम सुनीला सिंह है और यहां पर देख सकते हैं सलैया ढी की द्वितीय जो है नाजमा खातून। ऐसे ही बहुत सी बहनें हैं जिनकी यहां पर सेवाएं समाप्त हुई हैं, हर किसी का यहां पर नाम भी लिखा है। वहीं पर कहना चाहूंगा, आगे आप देख सकते हैं इस खबर के संबंध में आप लोगों से कहना चाहूंगा, दरअसल ये जो कालाबाजारी के खेल चल रहे हैं यहां पर ऑल इंडिया पर बहुत सी बहनें परेशान हैं। कई जगह क्या होता है कि आंगनबाड़ी बहनें ऐसे काम करती हैं, कई तो उनके गांव से रिलेटिव लोग ही फंसा देते हैं। लेकिन कहना चाहूंगा, अगर आप गलत करेंगी तभी आप फंसेंगी, अन्यथा आपके ऊपर कोई दबाव भी नहीं डाल सकता और आपको कोई फंसा ही नहीं सकता। यानी कि जब खुद में दोष होता है बहनों तो आप पकड़ी जरूर जाएंगी। तो यहां पर अगर कालाबाजारी हुई थी तो उसके संबंध में अगर जांच हुई है तो वहां पर सजा मिली, तो इसके संबंध में ऑल इंडिया हो या कोई भी हो, गलत काम में कोई भी सहयोग कैसे दे सकता है। तो कहना चाहूंगा यहां पर जो हुआ वो गलत हुआ। आगे कहना चाहूंगा बाकी सभी बहनों को बस एक राय देना चाहता हूं कि ऐसे गलत काम ना करें जिसके वजह से आप लोगों के ऊपर दाग लगे और नौकरी भी जाए। साथ ही कहना चाहूंगा बाकी आपकी हर एक संभव जितनी मदद हो सकेगी ऑल इंडिया से लेकर के यूनियन तक करेंगे, लेकिन गलत कामों में कोई साथ खड़ा नहीं होगा। कहने के लिए बहुत लोग कह रहे थे कि यहाँ पर जो गलत तरीके से आंगनबाड़ी की सेवाएं समाप्त हो रही हैं, दरअसल ऐसा नहीं है। अगर आपके केंद्रों पर पोषाहार की मात्रा पर्याप्त मात्रा में होती तो फिर आप क्यों पकड़ी जाती? तो जिसके वहां पर जो है पोषाहार कम निकला सेंटरों पर, वो सभी की सभी आंगनबाड़ी पकड़ी गई ऐसी कालाबाजारी में। तो कहना चाहूंगा ये तो वहां की खबर हो गई। अब मैं आपको दिखाना चाहता हूं इसी के संबंध में जो कुछ पोस्ट लिखी है उस पोस्ट पर क्या कहना है। यहां पर बताया जा रहा है कि सोनभद्र और म्योरपुर में ये सारी कालाबाजारी जो हुई उसकी विस्तृत जांच के बाद जो है सीडीपीओ आप देख सकते हैं, और बताया क्या जा रहा है सीडीपीओ सहित चौदह कर्म जो है कार्मिकों को निलंबित किया गया। ऐसा नहीं कि आंगनबाड़ी बहनों के साथ में ही यहाँ पर अन्याय हुआ, यहाँ पर आप समझ सकते हैं सीडीपीओ भी पकड़े गए। तो मामला यहाँ पर कालाबाजारी का था और इसी को जो है ध्यान में रखते हुए जांच की गई है। अब शनिवार को दोनों ब्लॉकों के कुल अट्ठाईस आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों की सेवा समाप्त कर दी गई है। जिला कार्यक्रम अधिकारी अजीत सिंह ने बताया है कि अठारह और उन्नीस सितंबर को कालाबाजारी के लिए रखे गए पोषाहार को पकड़ा गया था। तो वहीं की ये सारी घटनाएं थी। नौ दिसंबर से आंगनबाड़ी केंद्रों की जांच की जाएगी और बता नौ दिसंबर से आप याद रखना लाभार्थियों को मिलने वाले पोषाहार का सत्यापन होगा और पोषाहार वितरण में अनियमितता पाए जाने पर अनुशासनात्मक जो है कार्रवाई की जाएगी। अभी मैं बताना चाहूंगा इस मामले की जो विस्तृत जांच रिपोर्ट के आधार पर जिलाधिकारी के अनुमोदन के बाद दोनों ब्लॉकों के चौदह चौदह आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की सेवा समाप्त कर दी गई है। साथ ही जिले भर में अब जांच चलेगी। तो जो भी वहां से हैं, मैं कहना चाहूंगा सोनभद्र जिले में, तो वहां पर सभी की सभी बहनें और भाई ध्यान देना, आपके वहां पर जांच होने वाली है पूरे के पूरे सोनभद्र जिले में पोषाहार को लेकर के। अब हर केंद्र पर चेक किया जाएगा पोषाहार पर्याप्त मात्रा में है या नहीं। तो ऐसे में आप लोगों के लिए चेतावनी है, जो बाकी खुद ही बची बहनें हैं जो गलत काम नहीं करती हैं, तो कहना चाहूंगा आप लोग तैयार रहिए और निश्चिंत रहिए, जांच आएगी तो उसका आप सामना करिए। कहना चाहूंगा ये तो पोस्ट आप देख ही चुके हैं। अब मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, जैसा कि आप देख रहे हैं मिशन इंद्रधनुष को लेकर के, मिशन इंद्रधनुष में वैक्सीन बगैर हो रहा है टीकाकरण, यानी कि लोग बेचारे आ रहे हैं टीका लगवाने के लिए और वैक्सीन नहीं है, जिसके चलते उनको लौटना पड़ रहा है। एएनएम बोली है कि मंगलवार को वैक्सीन आने पर होगा टीकाकरण, ये आपका कल्ली वगैरह से खबर है। तो बताया जा रहा है मिशन इंद्रधनुष का हाल जो है ब्लॉक पर है, वैक्सीनों का अभाव, वैक्सीन की संख्या है नहीं, लोग आते हैं बेचारे वापस चले जाते हैं, तो जो कि एक बहुत दुर्भाग्यपूर्ण विषय चर्चा में है। तो कहना चाहूंगा आगे मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि शाहपुर से आवाज है, टीकाकरण से किया गया इनकार। वहां पर मिर्जापुर में, शाहपुर में एक खबर ये आई देखने को, अफरा तफरी दरअसल मची हुई है। मिशन इंद्रधनुष के तहत टीका लगवाने पहुंची थी टीम और सीएमओ के पहुंचने पर लोगों ने टीका लगवाया। वहां पर लोग टीका लगवाने से मना कर रहे थे। आइए मामला थोड़ा देख लेते हैं, क्योंकि ये जागरूकता भरा समाज के लिए एक मैसेज है। देहात जो कोतवाली के शाहपुर में पहुंची स्वास्थ्य विभाग की टीम से लोगों ने मिशन इंद्रधनुष के तहत टीका लगवाने से इनकार कर दिया। अभियान के तहत टीम बच्चों को टीका लगवाने पहुंची थी। सूचना पर पहुंचे सीएमओ डॉक्टर ओपी तिवारी के समझाने पर ग्रामीणों ने बच्चों को टीका लगवाया है। मिशन इंद्रधनुष के तहत स्वास्थ्य विभाग की ओर से बच्चों का टीकाकरण किया जा रहा है। इसी अभियान के तहत टीम शनिवार को देहात कोतवाली के शाहपुरा बस्ती में बच्चों को टीका लगाने पहुंची थी और टीम के पहुंचते ही लोगों ने बच्चों को टीका लगवाने से इनकार भी कर दिया।
इतने में आसपास के लोग जुट गए, ग्रामीणों ने जो है टीका का विरोध करने लगे। हालांकि बच्चों को टीका नहीं लगवाएंगे और टीम ने ग्रामीणों को समझाया भी है, लेकिन वे नहीं माने हैं। टीम ने अपने जो उच्चाधिकारियों को मामले की जानकारी दी है। सूचना पर सीएमओ गुरुसंडी जो अस्पताल के हैं प्रभारी व अन्य अधिकारी वहां पर पहुंच गए थे। तो खैर मामला जो भी है, आप अगर नहीं लगवाना चाहते हैं, इंसान को समझा सकता है, ये आपकी बेहतरी के लिए है। जो भी कार्यक्रम है तो सरकार कुछ देती नहीं है, अगर आपकी सुरक्षा के लिए, सेहत के लिए यहाँ पर टीके लगते हैं फ्री में, तो कम से कम उन्हें आप जो है अच्छे से देख सकते हैं। बाकी मैं ये नहीं कहता कि अगर आप वहाँ पे गलत तरीके से एक्सपायरी डेट के टीके लग रहे हो तब भी मैं सपोर्ट करूँ, ऐसा नहीं। आप कम से कम चेक कर सकते हैं, जानकारी उसके बारे में ले सकते हैं कि क्या है, इससे क्या फर्क पड़ेगा, ये आपका जानने का अधिकार है। लेकिन जो कार्यक्रम चल रहे हैं उनको आगे बढ़ाना चाहिए, इससे आप ही स्वस्थ रहेंगे। तो यहां पर कहना चाहूंगा एक और हमारी जो खबर है आप लोगों के लिए, वो मैं ये कहना चाहता हूं कि ये एक दिसंबर की दरअसल पोस्ट है जो आप देख रहे हैं, संडे एक दिसंबर की। मैं कहना चाहूंगा सभी लोगों से कि इकतीस दिसंबर के बाद में बताया जा रहा है कि दो हज़ार का जो नोट है वो चलने वाला नहीं, यानी कि वो बंद हो जाएगा। भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया दो हज़ार रुपए के नोट वापस ले रहा है, यानी कि अभी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है दो हज़ार के नोट वापस कर रहा है। तो कहने का यह मतलब है अभी अगर आपको एक्सचेंज करने हैं तो कर सकते हैं, अभी आपके पास अच्छा खासा समय है, वरना अफरा तफरी मचेगी इकतीस दिसंबर के बाद में, यानी कि एक जनवरी दो हज़ार बीस से बहुत ज्यादा जो है अफरा तफरी मचेगी दो दो हजार के नोट को लेकर के। तो यहां पर जो होशियार है, समझदार है, तो अगर आप घरों में रख कर बैठे हुए हैं ऐसे कुछ पैसे, चाहे आपकी कितनी भी संख्या में हो, जिसके पास जितना पैसा उसी हिसाब से पैसा होगा दो दो हजार का। तो अगर आप चाहते हैं तो इकतीस दिसंबर तक इसको खर्च करिए या कहीं अपना लगा दीजिए, बैंकों में जमा करा दीजिए थोड़ा थोड़ा करके, अन्यथा उसके बाद में आपको दिक्कतों का सामना जरूर करना पड़ेगा। अभी आप एक दिसंबर तक आपके पास में समय है। कहना चाहूंगा आगे आप देख सकते हैं आंगनबाड़ी केंद्रों का लिया गया जायजा, ये आपका बिलारी पड़ता है, वहां से दरअसल बहनों की आवाज है। बिलारी में आंगनबाड़ी केंद्र के जायजा के दौरान मौजूद बच्चे, तो आप देख सकते हैं बाल विकास परियोजना कार्यालय बिलारी के अंतर्गत आंगनबाड़ी केंद्र शेरपुरा माफी में भाजपा की नगर मंडल है अध्यक्ष महिला मोर्चा विनीता रस्तोगी ने बाल विकास विभाग द्वारा संचालित योजना का जायजा लिया था। केंद्र शेरपुर माफी में बाल विकास परियोजना अधिकारी सुरेंद्र पाल सिंह के केंद्र पर दी जाने वाली सेवाओं के बारे में, पुष्टाहार वितरण व्यवस्था के बारे में महिला मोर्चा के सदस्यों को अवगत कराया गया। यानी कि आप देख रहे हैं जहां भी कोई आता है तो पोषाहार के बारे में सबसे पहले जिक्र होता है। तो यहां पर पुष्टाहार के ही चक्कर में कई आंगनबाड़ी नौकरी गंवा चुकी हैं आने वाले समय में, और हो सकता है आने वाले समय में बहुत सी अभी नौकरी जाएंगी। तो यहां पर और एक जो दाग लगता है कि आंगनबाड़ी क्या है, पोषाहार चुराती है, पोषाहार चोर है। अभी आप देख रहे थे हमारी बहनों ने कुछ ऐसे भी मैसेज किए जो आप मध्य प्रदेश से जो एक खबर थी खासकर मुर्गी पालन की कि आंगनबाड़ी केंद्रों पर दस दस मुर्गियां दी जाएंगी और बहनें उन मुर्गी को पालेंगी। तो अगर एक बहन ने कहा कि अगर मुर्गी पाली जाएंगी तो उसके बाद में जो बहनों पर <laughs> मुर्गी चोर का भी एक इल्जाम नया लग जाएगा। अभी तो पोषाहार चोरी का इल्जाम लगता कि पोषाहार चोर है, आने वाले समय में मुर्गी चोर भी आंगनबाड़ी कही जाएंगी। तो इसे आप हंसिएगा मत, समझिए, ये समझने की चीजें हैं, तो इनका विरोध करिए मैं चाहता हूं, और एक अच्छा खासा अपना भविष्य तय करिए। वहीं पर कहना चाहूंगा आगे आपको हम ले चलते हैं खबरों के पास में, जो खासकर अट्ठाईस कार्यकर्ताओं पर गाज गिरी है उसके संबंध में तो आपने देख ही लिया।
अब विद्यालयों में स्वादिष्ट भोजन बनाने वाले रसोइया होंगे सम्मानित। तो रसोइया बहनें जो है मिड डे मील से जुड़ी हुई उनको जो है सम्मानित किया जाएगा, जिसके संबंध में मैंने कहा था कि एक प्रतियोगिता भी रखी जाएगी हाल ही फिलहाल में। तो इस उसके संबंध में आप लोग अगर देख रहे हैं तो अपनी वहां की बहनों को अवगत करा देना। और मध्याह्न भोजन प्राधिकरण के निदेशक हैं विजय किरण आनंद ने इस संबंध में सभी बीएसए को पत्र भी भेज दिया गया है। तो कहना चाहूंगा तीस रसोइयों को चयनित किया जाएगा, हर जिले से तीस रसोइया बहनें, उनको पैसा भी दिया जाएगा। पैंतीस सौ रुपये प्रथम पुरस्कार, पच्चीस सौ रुपये द्वितीय पुरस्कार, थर्ड पुरस्कार में पंद्रह सौ रुपए ये पुरस्कार रहेगा। जो बहनें जीतेंगी उनको जो है सम्मानित किया जाएगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं इसके संबंध में मैंने अवगत करा दिया है, लेकिन फिर भी आपको बताना चाहूंगा ताकि आपसे जुड़ी हुई जो भी बहनें हैं उनको आप समय पर जो है बता सके। वहीं पर आप देख सकते हैं एक और हमारे पास खबर है, शिक्षा मित्रों को जल्द मिल सकेगा नियमित पीएफ। इसके संबंध में sudhanshu patel पर अगला वीडियो आ रहा है। अगर कोई भी भाई बहन देखना चाहता है इस खबर को तो जाकर के sudhanshu patel चैनल पर विजिट करना, वहां पर यह वीडियो आपको मिल जाएगा। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। फिर मिलते हैं आपको अगले वीडियो में अगली खबरों के साथ में।